नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे दो महत्वपूर्ण अपडेट्स के बारे में जो कि आपके कॉलेज से रिलेटेड है, आपके प्रमोट से रिलेटेड है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जानते हैं फर्स्ट अपडेट के बारे में कि उसमें क्या लिखा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आप, परीक्षा के लिए यूजीसी की गाइडलाइंस का इंतज़ार यहाँ पर आप देख सकते हो। जैसे जयपुर, आगे चलिए मैं पढ़कर बताता हूँ। प्रदेश के विश्वविद्यालयों को परीक्षाओं के लिए अब यूजीसी की गाइडलाइंस का इंतज़ार है। अभी तक यूजीसी ने परीक्षाओं को लेकर कोई दिशा निर्देश जारी नहीं किए हैं और विश्वविद्यालयों सहित कॉलेजों की भी परीक्षा का होना बाकी है। प्रदेश में लॉकडाउन की अवधि बढ़ा देने से फिलहाल विवि विश्वविद्यालय व कॉलेज बंद ही चल रहे हैं। पिछले साल भी मात्र यूजी व पीजी के फाइनल ईयर की, की ही परीक्षा हुई थी। शेष कक्षाओं के छात्रों को प्रमोट कर दिया गया था। इस साल भी ऐसे ही हालात बनते नजर आ रहे हैं, लेकिन अब तक यूजीसी की ओर से गाइडलाइंस जारी नहीं हुई है। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आपको बता रहे हैं कि इस साल भी ऐसे ही हालात बनते नजर आ रहे हैं कि आपको प्रमोट किया जा सकता है। लेकिन जैसे मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, जैसे पिछले साल जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उनको छोड़कर सभी को प्रमोट कर दिया गया था, लेकिन अब की बार देखो चांसेज कम है प्रमोट करने के, क्योंकि अब की बार जो स्टूडेंट है वो भी मांग कर रहे हैं कि हमारे एग्ज़ाम हो और हमारे एग्ज़ाम लगने चाहिए, वो खुद ही मांग कर रहे हैं। तो देखो जब तक कोई फाइनल गाइडलाइंस नहीं आती यूजीसी की तरफ से कि आपको प्रमोट किया जाएगा, तो तब तक आप मत मानिए कि आपको प्रमोट किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो यानी कि मतलब कि दिन प्रतिदिन तारीखें बढ़ रही है, लेकिन अभी तक कोई फैसला नहीं आ रहा है। वैसे मैं आपको बता दूं एक जून जैसे बताया जा रहा है कि एक जून तक फाइनल डिसीजन आ सकता है, लेकिन अभी देखो एक जून तक फाइनल डिसीजन आ सकता है। यूजीसी या जो हमारे शिक्षा मंत्री डोटासरा या राज्य वो केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल जी है, वो निर्णय लेंगे। अगर स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जाएगा तो प्रमोट होंगे, अगर उनके एग्ज़ाम होंगे तो वो ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे, इन सभी के बारे में वो एक जून तक बताएंगे। जो भी कमेटी बैठेगी वो ही निर्णय लेगी। तो चलिए दोस्तों, जो इसके बाद जो सेकंड अपडेट है उसको ओपन करते हैं। तो जो सेकंड अपडेट है आप यहाँ पर देख सकते हो, जैसे आज ही का पेपर है ये, स्कूलों ने दसवीं बोर्ड रिजल्ट किया तैयार, अब कमेटी कर रही फाइनल स्क्रूटनी। तो इस चीज़ से एक चीज़ तो आप समझ रहे होंगे दोस्तों, जैसे कि ये सीबीएसई के लिए यानी कि सेंट्रल बोर्ड के लिए, लेकिन अभी देखो यहाँ पर जैसे सीबीएसई के स्टूडेंट को फाइनल वो मतलब कि टेंथ में प्रमोट कर दिया गया और उनके रिजल्ट भी तैयार होने जा रहा है। लेकिन जो अब आरबीएससी है उन्होंने तो मतलब कि अभी कोई शेड्यूल ही नहीं बनाया, प्रमोट करने की तो बात अलग है, अभी कोई शेड्यूल ही नहीं बनाया कि स्टूडेंट को प्रमोट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। क्योंकि अभी देखो राष्ट्र रा, वो आरबीएससी यानी राजस्थान बोर्ड में अभी कोई निर्णय नहीं लिया है कि स्टूडेंट यानी जो बोर्ड के स्टूडेंट है या टेंथ हो या ट्वेल्थ हो उनको प्रमोट किया जाएगा या उनके एग्जाम हो गए। अभी तक कोई शेड्यूल नहीं बनाया है, ना कोई कमेटी बैठी है। जब कमेटी नहीं बैठी तो निर्णय कहाँ से लिया जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हो जो सीबीएसई है उसने तो अपना काम है वो स्टार्ट कर दिया, यानी कि टेंथ के स्टूडेंट्स को प्रमोट करने के लिए मार्कशीट बनाना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पर आप देख सकते हो जुलाई में आ सकता है रिजल्ट। जो सीबीएसई बोर्ड टेंथ का रिजल्ट है वो जुलाई में आ सकता है। वैसे जो प्रमोट के जो दिशा निर्देश थे सीबीएसई के वो काफ़ी दिन हो गए दिए हुए कि सीबीएसई के जो टेंथ के स्टूडेंट हैं उनको प्रमोट किया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बोर्ड के शेड्यूल अनुसार मार्क्स सबमिशन की आखिरी तारीख 30 जून है, वहीं जुलाई के आसपास रिजल्ट आने की उम्मीद है। दिल्ली पब्लिक स्कूल की प्रिंसिपल रीटा तनेजा ने बताया कि रिजल्ट कमेटी सीबीएसई गाइडलाइंस के अनुसार रिजल्ट अंतिम रूप दे रहा है। इसी प्रकार संस्कार स्कूल की प्रिंसिपल नीलम भारद्वाज ने बताया कि टेंथ की रिजल्ट तैयार कर लिया। और दोस्तों जैसे कि आप समझ रहे हो, जैसे टेंथ को प्रमोट कर दिया, चलिए मैं एक चीज़ और क्लियर करता हूँ। जैसे टेंथ को प्रमोट कर दिया तो आप ये मत सोचना कि सभी को जैसे जो आपकी परसेंटेज बनती है, किसी की 80 प्लस बनती है, किसी की 60% बनती है या किसी की 90% बनती है, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। यहाँ पर सबको सेम अंक मिलेंगे। जैसे यहाँ पर 36 या 40 के लमसम आपकी परसेंट बनेगी ओनली। अगर कोई स्टूडेंट इसके लिए मतलब कि कोई डालता है, ईमेल डालता है या इसके लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट करता है कि मुझे मैं संतुष्ट नहीं हूँ, जो 40% है मेरी, मैं इससे संतुष्ट नहीं हूँ, तो इसके लिए वो अप्लाई भी कर सकता है। प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है तो उसको अप्लाई भी कर सकता है, तो उसका अलग से पेपर होगा और उसकी परसेंट परसेंटेज अलग से हो भी सकती है, क्योंकि ये सीबीएसई का रूल है। और उन्होंने ये भी बताया कि अगर कोई संतुष्ट नहीं है चालीस परसेंट परसेंटेज से तो दोबारा पेपर भी देख सकता है, दे सकता है। तो यार दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में कुछ ऐसा ही नया कंटेंट लेकर। तो तब तक के लिए गुड बाय, और I hope आप घर पर रहिए और स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही।